Hello friends, welcome to the StudyIQ's YouTube channel. मेरा नाम है विशाल चौहान और वर्ल्ड हिस्ट्री की अपनी इस सीरीज़ में आज हम एक और टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। आज हम पढ़ेंगे interwar period, जिसमें interwar period के तो वैसे हम टॉपिक्स ले ही रहे थे, जिसमें आज हम समझने की कोशिश करेंगे failure of the League of Nations. ठीक है, सो, सबसे पहले मैं स्टूडेंट्स को बताना चाहूँगा कि अगर उन्होंने अभी तक मेरे प्रीवियस सेशंस नहीं देखे हैं, so make sure they watch all those previous sessions. Study I Q के चैनल पर जाइए, आपको मेरे नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी and make sure you watch all those previous sessions, क्योंकि अगर आप पिछले सेशंस नहीं देखेंगे तो आप नहीं समझ पाएंगे कि मेरे पढ़ाने की फिलॉसफी क्या है, कि, कि किस कि किस तरह हम ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट्स तो इकट्ठा कर ही रहे हैं, लेकिन हमारा मेन एम्फेसिस रहता है कॉन्सेप्ट बिल्डिंग पर। तो अगर आप interwar period समझना चाहते हैं तो आपको वर्ल्ड वॉर समझना पड़ेगा, तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर देखेंगे। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर को अच्छे से समझना चाहते हैं तो उससे पहले की घटनाएं जो यूरोप में घटी हैं उनको आपको समझना पड़ेगा। रेनेसांस क्या था, उसके बाद एज ऑफ एनलाइटमेंट क्या है, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन क्या हुआ, फिर उसके बाद कॉलोनाइजेशन, इंपीरियलिज्म, ये सारी चीज़ें आपको समझनी पड़ेंगी, तब जाके आप वर्ल्ड वॉर तक जो है वो सही तरीके से मतलब जस्टिफाई कर सकेंगे वर्ल्ड वॉर की तैयारी को, राइट। तो make sure you watch all those previous session. Study I Q के चैनल पर जाएंगे, आपको मेरे नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी। अगर आप यूट्यूब के सर्च बार पर सिंपली मेरा नाम लिखते हैं तो वहाँ से भी आपको मिल जाएंगे मेरे सेशंस। तो आइए शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। सो आज हमें शुरू करना है interwar period, failure of League of Nations, right. तो देखिए, सबसे पहले हमें शुरू करना है एक इंट्रोडक्शन के साथ। तो हमेशा की तरह हम एक इंट्रोडक्शन एस्टेब्लिश करेंगे। सो, अगर आपने फ्रेंड्स पिछले सेशंस मेरे थॉरली फॉलो किए हैं तो आप भली भांति समझते हैं कि किस तरह वर्ल्ड वॉर में दो मुख्य शक्तियां थी। एक साइड थे एलाइज यानी कि ब्रिटेन, फ्रांस और रशिया, और फिर बाद में इटली भी जुड़ गया था, राइट। और दूसरी साइड कौन कौन थे? दूसरी साइड थे आपके germany, ऑस्ट्रिया और लास्ट में आपका बुल्गारिया और टर्की भी जुड़ गया था, है ना। तो ये मैंने आपको मैप के माध्यम से समझाया है कि सबकी अपनी अपनी रिक्वायरमेंट्स क्या क्या थी, मतलब सबके अपने इंटरेस्ट क्या थे इस युद्ध से लेकर। तो I hope अगर आपने वर्ल्ड वॉर वाली सीरीज़ पूरी देखी है मेरी, तो वहाँ से आप थॉरली रिलेट कर सकते हैं। तो ये तो आ गई आपकी एलाई शक्तियाँ और ये आपकी एक्सिस शक्तियाँ, या सेंट्रल पावर्स जिन्हें कहा जाता है। ये राष्ट्र मुख्यतः है, खासतौर पे germany और ऑस्ट्रिया आपके सेंट्रल यूरोप में पड़ते हैं, और ब्रिटेन, फ्रांस आपके ये दोनों कौन से राष्ट्र हैं, वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज हैं, ठीक है। सो, यहाँ पर हम ऑलरेडी एस्टेब्लिश कर चुके हैं कि विश्व युद्ध में सेंट्रल शक्तियां हार गई और जो एलाइड शक्तियां हैं वो जीत गई। उसके बाद Treaty of Versailles was very harsh on Germany. किस तरह germany पर ट्रीटी ऑफ वर्सलीज बहुत ज़्यादा हार्श थी, किस तरह इटली को, इटली के साथ जस्टिफिकेशन नहीं किया गया ट्रीटी ऑफ वर्सलीज में, किस तरह ऑस्ट्रिया को डिसइनकॉर्पोरेट कर दिया गया, ऑस्ट्रिया और हंगेरियन एम्पायर को तोड़ दिया गया, छोटे छोटे राष्ट्रों में बांट दिया गया, ठीक है। किस तरह बुल्गारिया की कोस्ट लाइन उससे छीन ली गई, टर्की का जो काफ़ी बड़ा हिस्सा है वो भी टर्की से छीन लिया गया और मैंडेट्स के रूप में सीरिया, इराक, जॉर्डन वाला जो रीजन है वो बांट दिया गया। ये सारे चीज़ें हम एस्टेब्लिश कर चुके हैं।
फिर ट्रीटी ऑफ वर्सेलीज के बाद के जो साल हैं यानी नाइनटीन ट्वेंटीज़ और नाइनटीन थर्टीज़ में हम एस्टेब्लिश कर चुके हैं कि किस तरह सिचुएशन को डीएस्केलेट करने की कोशिश की गई, लेकिन with the rise of fascism and Nazism Europe में सिचुएशन नाइनटीन थर्टी फोर के बाद बिगड़ते ही चले गए। तो ये सारी चीज़ें हम ऑलरेडी एस्टेब्लिश कर चुके हैं, लेकिन आज हमें यही सब चीज़ें समझनी है, कहाँ से किस सेंस में हमें समझना है, ये लीग ऑफ नेशंस के सेंस में, ठीक है। सो आइए देखते हैं। सो पहला पॉइंट पढ़ते हैं। पहला पॉइंट है कि फ्रॉम इट्स इंसेप्शन, इंसेप्शन का मतलब आप समझते हैं जहां से इसका जन्म हुआ, right. League had many drawbacks. अब लीड के इस लीग के ड्रॉबैक्स क्या थे? तो फ्रेंड्स आप ड्रॉबैक्स में सबसे पहला तो यही बोल सकते हैं कि जो एलाइज शक्तियां हैं और जिसमें से भी जीतने वाली दो बड़ी शक्तियां ब्रिटेन और फ्रांस, उन ब्रिटेन और फ्रांस के कंट्रोल में लीग ज़्यादातर था, राइट। और मैंने आपको हमेशा से बताया है कि ब्रिटेन तो मेनलैंड यूरोप से बाहर है, इसलिए मेनलैंड यूरोप में क्या घट रहा है उससे ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं रहता है ब्रिटेन में, अपना फ़ायदा करने की कोशिश में रहता है। लेकिन फ्रांस जो है वो एक बड़ी कैपिटलिस्ट शक्ति है, एलाइज एलाइज की शक, बड़ी कैपिटलिस्ट शक्ति है और मेनलैंड यूरोप में है। That means mainland Europe में होने वाली सभी घटनाओं का बहुत बड़ा या डायरेक्ट असर फ्रांस पर पड़ता है। यानी अगर मेनलैंड यूरोप में germany स्ट्रांग हो जाता है तो इसका डायरेक्ट असर फ्रांस पर पड़ता है, इनडायरेक्ट असर ब्रिटेन पर पड़ता है, क्योंकि ये मेनलैंड यूरोप का हिस्सा नहीं है। I hope Britain mainland Europe का हिस्सा नहीं है, ये फंडा आप अच्छे से समझते होंगे, मैंने काफ़ी डिटेल में ये चीज़ समझाई भी है, है ना। सो ड्रॉबैक्स थे, जिसमें से सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये है कि जो एलाइज शक्तियां थी उनकी तरफ लीग ऑफ नेशन का झुकाव ज़्यादा था, और जिसमें से भी ब्रिटेन और फ्रांस जैसा चाहते थे वैसा लीग ऑफ नेशंस फैसला लेता था, ठीक है। So they were the bullies of League of Nations. But during the nineteen twenties somehow League was able to deliver. क्या डिलीवर करने में कामयाब रहा? सिचुएशन को डीएस्केलेट करना। लीग ऑफ नेशंस क्यों एस्टेब्लिश किया गया था? ताकि दूसरा विश्व युद्ध ना छिड़े। दूसरा विश्व युद्ध ना छिड़े इसलिए फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जो हारने वाले और जो जीतने वाले हैं सभी राष्ट्रों को जोड़कर रखना है। That means Germany को फिर से इकोनॉमिकली रिकवर नहीं होने देना, ठीक है। लेकिन इस प्रोसेस में germany को इतना ज़्यादा भी सप्रेस ना करना कि germany जब उभरे तो वो फिर वेंजेंस के लिए, बदला बदला लेने के लिए उभरे। लेकिन फ्रांस, मैंने आपको फ्रेंड समझाया था कि किस तरह फ्रांस चाहता था कि germany कभी भी उभर ना सके, है ना। और ब्रिटेन ये चाहता था कि germany इकोनॉमिकली जल्दी रिकवर करे ताकि ब्रिटेन जो है वो germany को एज एन मार्केट की तरह जल्द से जल्द यूज कर सके। सो I hope ये सारे फंडे आप समझते हैं। तो germany की इकोनॉमी को रिकवर करने के लिए और germany को रेपरेशंस या वॉर रेपरेशंस भरने में मदद करने के लिए काफ़ी सारे एफर्ट्स लगाए गए, जिसमें लीग ऑफ नेशंस का काफ़ी बड़ा हाथ रहा। और नाइनटीन ट्वेंटीज़ में पच्चीस के आसपास, है ना, लोकार्नो स्पिरिट मैंने आपको समझाई थी कि सिचुएशन जो है वो थोड़ी डीएस्केलेट हुई और रिलेटिव प्रॉस्पेरिटी बढ़ी मेनलैंड यूरोप में। I hope वो सारी वो सारी ट्रीटीज़, लोकार्नो ट्रीटीज़ वगैरह, वो सब डॉवेस प्लान वगैरह आपको याद होंगे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, the devastation caused by great war. अब देखिएगा, वर्ल्ड वॉर वन के बाद नाइनटीन ट्वेंटीज़ में, अभी तक तो वर्ल्ड वॉर टू नहीं हुआ था, that means world war one नहीं कहा जाता था उसे, the great war कहा जाता था, क्योंकि उस समय के लिए सबसे बड़ी सबसे डेवास्टेटिंग वॉर वही थी वो, इसलिए ग्रेट वॉर कहा जाता था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर को। Had shown to countries that maintenance of peace was a proactive effort। ठीक है, अगर पीस बना के रखना है तो सभी को ही स्टेप्स उठाने पड़ेंगे, ये बात सभी को समझ आई। ठीक है, पीस बना पीस कैसे बन के रहेगा कि जब तक यूरोप में कोई भी एक ऐसी शक्ति ना खड़ी हो जाए जो दूसरों के लिए हानि बन जाए, हानि करे, राइट। क्योंकि with the rise of Napoleon, France एक ऐसी शक्ति के रूप में उभरा जिसने सबको सबको जो है वो हराने की कोशिश करी, है ना। And with the rise of Germany, Germany एक ऐसी शक्ति उभर रहा था जो एग्जिस्टिंग ऑर्डर को डिस्टर्ब करने की क्षमता रखता था। मैंने आपको समझाया ना पूरा ये डिस्टर्बेंस है किस चीज़ का, ये पूरी समस्या है क्या, जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग इकोनॉमिक ऑर्डर है उसको चैलेंज करता हुआ germany नया ऑर्डर, नया ठेकेदार आया था और नए ठेकेदार को अपनी जगह दिखाना बहुत ज़रूरी था, राइट। सो I hope ये प्रीवियस फंडे आप सब समझ गए होंगे, आपके दिमाग से ये सारी बातें उतर नहीं गई होंगी, ठीक है। और अगर उतर गई हैं तो make sure you watch all those previous sessions, revision करते रहे, ठीक है। नाउ ये प्रोएक्टिव एफर्ट सबको लेने पड़ेंगे। I hope ये फंडा आप अच्छे से समझते हैं। और प्रोएक्टिव एफर्ट लिए गए किस तरह, फ्रांस लेना नहीं चाहता था लेकिन ब्रिटेन ने ब्रिटेन ने germany एंग्लो जर्मन रिलेशंस बनाए तो फ्रांस भी बाध्य हुआ, ये मैंने आपको समझाया है ना। Which needed coordination and compromises, compromises किए गए, ब्रिटेन की तरफ से भी किए गए, फ्रांस की तरफ से भी और germany की तरफ से भी। But by nineteen thirties the League's position in the global order deteriorated under the changing circumstances. The weakness of the League became apparent. Weakness of the League क्या, किस चीज में वीकनेस रह गई लीग की? मैंने आपको बताया ना, with the rise of fascism and Nazism, जो इटालियन अग्रेशन था उसको ये जो लीग है ये ठीक से कंट्रोल नहीं कर पा रही थी, ठीक है। सिमिलरली germany ने जब राइनलैंड को फोर्सफुली एक्वायर किया, germany ने जब ऑस्ट्रिया को फोर्सफुली एक्वायर किया, germany ने जब स्टूडेंट सुडेंटन लैंड के अलावा पूरे चेकोस्लोवाकिया को एक्वायर किया, तो कोई भी कुछ नहीं कर सका। तो यहां से पता चलेगा कि लीग जो है वो इंटरेस्टेड नहीं है पीस को मेंटेन करने में, ऐसा लोगों ने कहा या ऐसा लोगों को महसूस हुआ। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया था कि इटली किस तरह खेल रहा था, बिल्कुल बचता बचता खेल रहा था कि डायरेक्टली ब्रिटेन और फ्रांस के इकोनॉमिक गेन्स को हानि नहीं पहुंचानी है। और जो हिटलर है वो डिप्लोमेटिक मेथड का यूज़ कर रहा था, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि हिटलर ने हमेशा ये बात बोलता रहा है कि मैं डिसआर्मामेंट के लिए तैयार हूं अगर सभी डिसआर्म करने को तैयार हैं अपने आप को। तो लेकिन ब्रिटेन ने कहा कि हमें इतना वास्ट एम्पायर संभालना है, हम कैसे डिसार्म कर दें। फ्रांस ने कहा कि तुम हमारे लिए खतरा हो, हम कैसे डिसार्म कर दें, ठीक है। रशिया से पूछा ही नहीं कि ये सब चीज़ें। सो that means league जो है वो वीक था, लीग इटली और germany को कंट्रोल करने में नाकामयाब था, ठीक है। लीग रशिया से पूछ ही नहीं रहा था कि आप क्या कर रहे हो, और लीग की जितनी भी कॉलोनीज थी, लीग खुद जो है वो फ्रीडम फ्रीडम और मतलब मॉडर्नाइजेशन की बातें करता था, ठीक है, लिबरेशन की बातें करता था, और उनकी कॉलोनीज में बद से बदतर हालात थे। सो लीग की जो वीकनेसेस हैं वो सबको पता थी, ठीक है। And manifested in its many failures which became the main reason of its ultimate device demise, right. League जो है वो अंत में खत्म हो गई। तो आज हमें यही समझना है, ये तो बेसिक इंट्रोडक्शन है। I hope आपको पिछले टॉपिक्स याद होंगे तो इस इंट्रोडक्शन से आप रिलेट कर सकते होंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिएगा। नाउ अब देखते हैं कि ऐसे कौन कौन सी घटनाएं हैं जिनसे हमें एविडेंट है, जिनसे हमें एविडेंस मिलता है कि लीग जो है वो वीक है और वो कुछ करने के लायक नहीं है, ठीक है। पहला पॉइंट देखिएगा, इन्वेजन ऑफ मंचूरिया। मंचूरिया का इन्वेजन करा किसने? जापान ने नाइनटीन थर्टी वन में। तो मैंने आपको भली भांति बताया था रूसो जापानीज वॉर में कि किस तरह कोरिया वाला रीजन जापान ने रशिया से छीन लिया और मंचूरिया से विवश कर दिया रशिया को बाहर निकलने। मंचूरिया को एक्वायर नहीं किया जापान ने, लेकिन रशिया ने मंचूरिया से विवश किया रशिया सॉरी जापान ने विवश किया रशिया को कि वो मंचूरिया से बाहर निकले, और फिर समय आने पर जापान ने खुद जो है वो मंचूरिया को एक्वायर किया। अब जापान जो है वो लीग ऑफ नेशंस का हिस्सा रहा और लीग ऑफ नेशंस ने क्लियरली ये बात बोली थी कि कोई भी अग्रेशन नहीं करेगा, है ना, कोई भी बेमतलब का अग्रेशन नहीं करेगा, लेकिन जापान ने बात नहीं मानी, यहाँ से पता चलता है। और जापान ने मंचूरिया को एक्वायर किया, जबकि चाइना लीग ऑफ नेशंस को बोलता रहा कि आप हमारी मदद में आए, हमारी एड करें। रशिया भी बोलता रहा कि जापान को रोको, लीग ऑफ नेशंस ने कुछ नहीं किया। ये देखते हैं, पहला पॉइंट है, in nineteen thirty one Japan invaded the Chinese territory of Manchuria. अगर आपको याद नहीं है चाइनीज टेरिटरी ऑफ मंचूरिया, तो कोरिया के जो कोरिया वाला रीजन है उसके जस्ट जो ऊपर रीजन है इसको मंचूरिया कहते हैं, और फिर ऊपर ये साइबेरिया वाला ही रीजन है पूरा, ऊपर रशिया है, राइट, और इधर यहाँ पर ऐसे जापान रहता है आइलैंड में। तो ये मंचूरिया वाले रीजन नाइनटीन थर्टी वन में इन्वेड किया किसने? जापान ने, राइट। सेकंड पॉइंट देखिएगा, चाइना अप्रोच्ड the league. अब चाइना क्या करे, जापान जो है वो एक मिलिट्री शक्ति बन गया, चाइना की इकोनॉमी रिकवर नहीं हो रही थी अभी तक, और चाइना ठीक से इंडस्ट्रियलाइज नहीं हो रहा था क्योंकि चाइना को इकोनॉमिकली कॉलोनाइज किया था ब्रिटेन, फ्रांस ने, इन सब ने, ठीक है। और रशिया एक सॉरी जापान जो है वो अपने आप को मिलिट्री मिलिट्री तौर पर भी सशक्त कर चुका था और इंडस्ट्रियली रेवोल्यूशनाइज तो कर ही चुका था। Which condemned Japanese aggression, ordered it to withdraw its troops, ठीक है।
देखो चाइना ने लीग को कहा और लीग ने जापान को कहा, ऑर्डर किया कि आप अपने ट्रूप्स को हटाएं, लेकिन कोई सैन्य मदद नहीं करी, केवल क्रिटिकल क्रिटिसाइज किया, वर्बल मदद कर दी, है ना। But Japan outrightly rejected. Japan ने रिजेक्ट किया, क्यों? क्योंकि देखो जापान का ये क्लेम है कि जो मंचूरिया वाला रीजन है ना, ये मतलब कहीं ना कहीं ट्रेडिशनली जापानीज लोग हैं, राइट, क्योंकि कोरिया में कहीं ना कहीं ट्रेडिशनली जापानीज लोग हैं। और मैंने आपको अब बताया है जो कोरिया वाली सिचुएशन है, कोरिया का जो पेनिनसुला है वहां से जापान पर अटैक किया जाता है। That means अगर मेनलैंड रशिया से कोई जापान पर अटैक करना चाहता है वो कोरिया का यूज़ करता है। That means Japan को अगर मेनलैंड रशिया से आने वाले अटैक को प्रोटेक्ट करना है तो मंचूरिया वाला रीजन जो है वो अपने कंट्रोल में रखना पड़ेगा। एक तो ये कारण है, मिलिट्री कारण। उसके अलावा यहाँ से प्रोडक्शन निकलता है बहुत सारा, पोर्ट्स अवेलेबल है, ये सारी चीज़ें तो हैं ही, ठीक है। Now Japan outrightly outrightly rejected, Japan ने रिजेक्ट कर दिया कि नहीं हम ऐसी कोई बात नहीं मानेंगे, ठीक है। In a compromise decision the League appointed a commission under Lord Lytton. अब ये लॉर्ड लिटन वही हैं, कौन है ये लॉर्ड लिटन? जो क्या रहे हैं, भारत के गवर्नर जनरल भी रहे हैं, ठीक है। जिस और लिटन रिपोर्ट भी बनी, फिर लिटन कमीशन या लिटन रिपोर्ट कहा, लिटन कमीशन की लिटन रिपोर्ट आई थी फिर। सो लीग ने लॉर्ड लिटन को अपॉइंट किया, which decided in nineteen thirty two that there were faults on both side, दोनों साइड से फॉल्ट्स हैं, and suggested that Manchuria should be governed by the League. ये सजेस्ट किया कि मंचूरिया लीग द्वारा गवर्न किया जाना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर लीग अपना बेनिफिट करने के चक्कर में रहती है हमेशा। जो लॉर्ड लिटन के अंडर जो कमीशन गया और उसने जो रिपोर्ट दी, उस रिपोर्ट में कहा कि जो चाइना है ना वो अपने एंड से प्रोपेगेंडा चला रहा है जापान के खिलाफ, ठीक है, और जापान जो है वो अग्रेशन कर रहा है उस प्रोपेगेंडा के खिलाफ। तो फॉल्ट दोनों का है, जापान इंपीरियलिस्टिक शक्ति बनना चाहता है और चाइना जो है वो जापान के खिलाफ प्रोपेगेंडा चला रहा है। तो ऐसा करते हैं कि मंचूरिया जो है वो दिया जाता है लीग ऑफ नेशंस को, और मंचूरिया लीग ऑफ नेशंस चलाएगा। लीग ऑफ नेशंस अपना फायदा चाहता है, ठीक है। अब इस बात को चाइना ने भी रिजेक्ट किया और जापान ने भी, जापान ने तो बिल्कुल भी नहीं माना, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, however Japan rejected even this watered down decisions and withdrew from League in March nineteen thirty three. Japan ने इन डिसीजंस को मना कर दिया मानने से और जापान ने लीग ऑफ नेशंस छोड़ दी। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जापान ने लीग ऑफ नेशंस क्यों छोड़ी? आफ्टर the Lytton commission की रिपोर्ट के बाद, ठीक है। This episode was first big blow to prestige of League. ये जो है वो लीग की प्रेस्टीज पर सबसे बड़ा धक्का था। क्यों? क्योंकि जापान ने अग्रेशन भी किया, जापान ने मंचूरिया को कैप्चर भी किया, उसके बाद जापान ने लीग के डायरेक्ट ऑर्डर्स को माना भी नहीं और लीग छोड़ भी दी, और लीग कुछ कर भी नहीं सकता। अब जापान लीग से अलग हट गया, अब जापान कुछ मर्जी करे, ठीक है, अब लीग जो है वो ऑफिशियली जापान को कोई ऑर्डर नहीं कर सकती क्योंकि जापान लीग का हिस्सा नहीं है, और अगर ऑर्डर नहीं कर सकती तो उस पर आक्रमण भी नहीं कर पा रहे अब, क्योंकि जापान मिलिट्रीली स्ट्रांग है। रशिया को जो जापान ने धोया था सबने देखा था, और जापान के साथ अपने रिलेशन खराब नहीं करना चाहता कौन, खास तौर पे ब्रिटेन। तो चाइना के चाइना की वजह से ब्रिटेन जो है वो जापान के साथ अपने रिलेशंस खराब नहीं करना चाहता है, क्योंकि जापान जो है वो, जापान के जो आर्किपेलागो हैं, जापान के जो आइलैंड्स हैं, वो एक बहुत अच्छा, बहुत बेहतरीन कोलिंग स्टेशन के रूप के रूप में काम करते हैं, और ट्रेडिंग पोर्ट्स तो है ही, ठीक है, और अन्य जापानीज रिसोर्सेज तो हैं ही, और इंडस्ट्रीज़ भी जापान में काफ़ी सारी लग गई हैं, और वो सारी इंडस्ट्रीज़ जापान ने ब्रिटेन से ही इंपोर्ट करी है मोस्टली वो टेक्नोलॉजीज। तो ब्रिटेन की कहने का मतलब बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है जापान में, तो ब्रिटेन जो है वो जापान के खिलाफ युद्ध छेड़कर अपनी इन्वेस्टमेंट का क्यों दोहन करे, सेंस बनती है ना, ठीक है। इसीलिए लीग ऑफ नेशंस ने भी कुछ नहीं किया। लेकिन यहाँ पर जो कलेक्टिव सिक्योरिटी वाला जो फंडा आता है ना लीग ऑफ नेशंस का, वो चैलेंज हो जाता है ना। लीग ऑफ नेशंस तो ये कह रहे हैं कि हम सबकी सपोर्ट करेंगे, लेकिन यहाँ पर ब्रिटेन के खुद के पर्सनल इंटरेस्ट है जापान में, तो ब्रिटेन जापान पर अटैक नहीं कर रहा है, भले ही जापान चाइना को एक्वायर करता रहे, है ना, कॉन्ट्रडिक्शन आ जाते हैं। तो ये क्या है, वीकनेस है लीग ऑफ नेशन की। Now it showed that League, last point है, it showed that League was powerless when facing a determined aggressor. Determined aggressor को फेस करते हुए लीग जो है वो पावरलेस है। अब डिटरमाइंड अग्रेसर के रूप में हमारे पास पहला एग्जाम्पल आया जापान, हमने इससे पहले इटली का एग्जाम्पल लिया था, उसके बाद हमने germany का एग्जाम्पल लिया था। तो ये डिटरमाइंड अग्रेसर्स हैं। इटली ने जब इथियोपिया को कैप्चर किया तो किसी ने कुछ नहीं कहा, germany ने जब राइनलैंड को कैप्चर किया, खैर राइनलैंड था तो germany का हिस्सा ही, बट ऑस्ट्रिया को कैप्चर किया, उसके बाद चेकोस्लोवाकिया को कैप्चर किया, किसी ने कुछ नहीं कहा। जब फाइनली germany ने पोलैंड पर आक्रमण कर दिया ना, तब सबको आना पड़ा, है ना, तब विश्व युद्ध भी छिड़ गया। खैर वहां तक हम पहुंचेंगे। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा। सो, यहाँ पर जापान का एग्जाम्पल आता है, समझ आया आपको पूरा पॉइंट? आगे देखिए। Now the League did not discuss even the option of economic sanctions. अब देखिए लीग कर क्या सकती है, लीग अगर सैन्य हमला नहीं कर सकती है जापान पर, तो कुछ ऐसा माहौल क्रिएट करे जापान के लिए कि जापान का जो इकोनॉमी है वो कमज़ोर हो जाए। That means ऐसे इकोनॉमिक सैंक्शंस लगाए जाए जापान पर जिससे जापान की इकोनॉमी हैम्पर होती है। लेकिन मैंने आपको बताया ही कि ब्रिटेन का डायरेक्ट इंटरेस्ट है जापान की इकोनॉमी में, क्योंकि जापान को इंडस्ट्रियलाइज करने में ब्रिटेन का हाथ है, यानी बहुत सारी, not just Britain लेकिन यू एस का भी काफ़ी बड़ा इन्वेस्टमेंट है जापान में, है ना। मिलिट्री इन्वेस्टमेंट यू एस का है और इंडस्ट्रियल इन्वेस्टमेंट ब्रिटेन का है, एडमिनिस्ट्रेशन ब्रिटेन से आ रहा है। सो इकोनॉमिक सैंक्शंस भी नहीं लगाए गए जापान पर। सिमिलरली इटली पर भी इकोनॉमिक सैंक्शन नहीं लगाए गए थे, है ना। germany पर भी इकोनॉमिक सैंक्शन नहीं लगाए गए थे, germany में तो ऑलरेडी बहुत सारे लगे हुए थे। That means जो अग्रेशन कर रहा है उसके खिलाफ कुछ नहीं कर पा रही कौन, लीग।
है ना। नेक्स्ट देखिएगा, now this raise legitimate question about real working of league. Legitimate question उठा किसमें, रियल वर्किंग में, कि लीग एक्चुअली काम कर किसके लिए रही है, क्या वो कलेक्टिव सिक्योरिटी के लिए काम कर रही है या अपने पर्सनल इंटरेस्ट के लिए काम कर रही है। तो यहाँ पर लोगों को पता चलने लगा, या नॉट लोग लेकिन जो अन्य राष्ट्र हैं जो लीग पर भरोसा रख रहे थे, उनको पता चला कि अगर हम पर कोई ऐसा अग्रेसर अटैक करता है और अगर लीग का डायरेक्ट इंटरेस्ट उसमें हैम्पर नहीं हो रहा है तो वो हमारी मदद करने नहीं आएंगे। पोलैंड की मदद करने क्यों आए, आगे समझेंगे कि पोलैंड की मदद करने क्यों आए डायरेक्टली, मतलब ब्रिटेन और फ्रांस, जब पोलैंड पर आक्रमण किया germany ने तो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए, वर्ल्ड नेक्स्ट एग्जांपल आता है world disarmament conference. So world disarmament conference मुझे ऐसा लगता है कि मैं पहले आपको काफ़ी अच्छे से करा चुका हूँ, और डिसआर्मामेंट वाला फंडा आप समझते हैं क्योंकि वुड्रो विल्सन के चौदह पॉइंट में ही वुड्रो विल्सन ने कहा था कि एक ऑल राउंड ग्लोबल डिसआर्मामेंट किया जाएगा, लेकिन केवल germany पर ही थोपा गया, वो किसी और ने अपने आप को डिसआर्म नहीं किया। और डिसआर्मामेंट कॉन्फ्रेंस में जब germany ने कहा कि अगर आप सभी डिसआर्म करने को तैयार है अपने आप को, तो हम खुशी खुशी अपने आप को डिसआर्म कर लेंगे, क्योंकि नाजी पार्टी के अंडर छह लाख कर ली गई थी सेना, ठीक है। और जो रशिया के साथ ट्रीटी हुई थी, है ना, नाइनटीन ट्वेंटी फाइव की, उसके तहत क्या हो रहा था, रशिया में मैन्युफैक्चरिंग बढ़ गई थी। उसके बाद बर्लिन की ट्रीटी के तहत भी जो जर्मन मैन जर्मन एम्यूनिशन की मैन्युफैक्चरिंग है वो रशिया में हो रही थी। वैसा ऐसा ट्रीटी में लिखा नहीं गया था, लेकिन ये जग जाहिर थी बात। That mean Germany अपनी मिलिट्री को स्ट्रॉन्ग कर रहा था, ठीक है ना। पॉइंट देखते हैं पहले। Now, under the aegis of League of uh, under the aegis of the League, a conference was convened to discuss means of world disarmament. अब धीरे धीरे इटली और germany का अग्रेशन जब बढ़ता जा रहा था तो जो लीग थी उन्होंने सोचा कि डिसआर्मामेंट के लिए कोशिश की जाए, बाध्य किया जाए इन शक्तियों को कि ये अपने आप को डिसआर्म करें। However the conference was a big failure. Conference क्या था, एक बड़ा फेलियर था। क्यों था, मैंने आपको पहले पॉइंट बताया, फिर से देखते हैं। All the big four powers, चार बड़ी शक्तियां कौन कौन, ब्रिटेन है ना, यू एस तो है ही नहीं लीग का हिस्सा, फ्रांस, germany और इटली, ये चार बड़ी शक्तियां बनती हैं, ठीक है। All the big four powers remained, और यू एस भी है, चलो फोर में फिफ्थ यू एस इसलिए क्योंकि फिफ्थ लीग ऑफ नेशंस का हिस्सा नहीं है, लेकिन फिर भी यू एस को कहा तो गया कि आप भी डिसआर्म कर सकते हैं अपने आप को। मान लीजिए सारा यूरोप अपने आप को डिसआर्म कर ले, यू एस अपने आप को डिसआर्म ना करें, तो यहाँ पर भी बैलेंस बिगड़ जाता है ना शक्ति का, ठीक है। So all the big four powers remained rigid in their approach and no major decisions taken.
The Germans या the Germans ask for equality of armaments. Germans तो हमेशा से बोल रहा था कि बराबर कर दो, हमारे ही क्यों कम हो रहे हैं, सबके हथियार कम होने चाहिए। विद फ्रांस, अब germany ने ये कहा कि अगर हम मेनलैंड यूरोप में फ्रांस के लिए ही अगर खतरा है तो germany अपनी सैन्य और अपनी मिलिट्री शक्ति फ्रांस के बराबर करने को तैयार है ताकि मुकाबला बराबरी का रहे, ठीक है। But French argued that military militarily weak Germany is the only way for a peaceful Europe. France तो हमेशा से बोल रहा है कि germany को मिलिटरीली वीक रखा जाए, क्योंकि germany अगर मिलिटरीली वीक रहेगा तभी जाकर जो है वो यूरोप में पीस एग्जिस्ट कर सकता है, अदरवाइज यूरोप में पीस नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि मैंने आपको हमेशा से बताया है, सिचुएशन आप समझ रहे हैं ना, ठीक है। इधर जो है वो फ्रांस है, इधर germany है, इधर रशिया है, ठीक है। रशिया जो है वो कम्युनिस्ट राष्ट्र, ये कैपिटलिस्ट राष्ट्र, germany बीच में, germany इकोनॉमिकली कमजोर है वर्ल्ड वॉर वन के बाद। अब रशिया चाहता है germany कम्युनिस्ट राष्ट्र बन जाए और एक बफर की तरह काम करे वेस्टर्न यूरोप की तरफ। फ्रांस चाहता है कि germany कैपिटलिस्ट राष्ट्र ही बना रहे लेकिन कमजोर रहे। उधर से ब्रिटेन चाहता है कि germany की इकोनॉमी रिकवर हो ताकि एक्सपोर्ट हमारा बढ़े, मतलब germany एज ए एक्सपोर्ट, मतलब germany जो है वो इंपोर्ट करे ब्रिटेन से ज़्यादा से ज़्यादा सामान। तो ये जो पूरा कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है मैंने आपको भली भांति एक्सप्लेन किया है, I hope आपको अच्छे से समझ आया भी होगा, ठीक है। Now next point, as for the British and U S governments, British और यूएस गवर्नमेंट्स की बात करें क्योंकि ब्रिटिश बाप है और यूएस उसका बेटा है, वैसे उसका बेटा जो है वो ब्रिटिश से बड़ा, मतलब बाप से बड़ा हो गया है ना। Were concerned, they were un they were unprepared for unprepared to offer the additional security commitments that France requested exchange of limitation of French armaments, ठीक है। अब देखो germany ने ये कहा, germany ने कहा कि अगर आप हमारी मिलिट्री शक्ति घटा रहे हैं ना तो फ्रांस की भी हमारे बराबर करो। फ्रांस ये कह रहा है कि germany को मिलिटरीली फ्रांस से वीक ही रखना पड़ेगा। तो फ्रांस ने ये कहा कि अगर मैं अगर हमारी मिलिट्री शक्ति यानी कि फ्रांस की मिलिट्री शक्ति घटानी है तो एक काम कीजिए कि यूएस और यूके हमें प्रॉमिस करे कि समय आने पर हमें सैन्य सैन्य मदद, ये अनकंडीशनल सैन्य मदद देंगे समय आने पर, तो हम अपनी सैन्य क्षमता को घटा लेते हैं, बराबर कर लेते हैं या तो germany से या घटा लेते हैं। लेकिन यूएस और यूके ने कहा कि हम इस स्थिति में नहीं है कि हम ये डायरेक्ट कमिटमेंट करें, क्योंकि मैंने आपको बताया ना यूएस और यूके germany के साथ ट्रेड करना चाहते हैं, है ना, क्योंकि germany जो है वो काफ़ी रिच लोग हैं, इंडस्ट्रियली जो है वो डेवलप कर सकता है अपने आप को, और फ्रांस ये बात भली भांति समझता है, इसलिए फ्रांस भी अपने आप को मिलिटरीली वीक नहीं करना चाहता, क्योंकि अगर फ्रांस ने अपनी सेना को कम किया और यूएस और यूके समय पर मदद करने नहीं आए तो germany बहुत आसानी से फ्रांस को रौंद देगा, क्योंकि germany ज़्यादा बेटर ऑप्शन बन जाएगा। फ्रांस को ये डर है कहीं ऐसा ना हो कि germany यूएस और यूके के लिए ट्रेडिंग का बेटर ऑप्शन ना बन जाए और वो हमें ना एलिमिनेट कर दे इस इक्वेशन से।
सो फ्रांस जो है वो अपनी खुद की सिक्योरिटी के लिए चिंतित है, होना भी चाहिए। आगे देखते हैं। Now in the end Hitler was able to use the failure to reach any agreement as a excuse to withdraw Germany. अंत में मैंने आपको बताया क्योंकि डिसआर्मामेंट कॉन्फ्रेंस से कोई निकला नहीं था कंक्लूजन, तो germany को लीग ऑफ नेशंस और डिसआर्मामेंट कॉन्फ्रेंस दोनों से बाहर निकाल लिया किसने, हिटलर ने। लेकिन हिटलर ने एक बात जो है वो ओपन रखी, क्या कि लीग ऑफ नेशन से बाहर निकलने के बाद भी हिटलर ने एक बात ओपन रखी कि हम अपने आप को डिसआर्म करने को तैयार हैं अगर फ्रांस डिसआर्म करने को तैयार है या ब्रिटेन और यू के भी डिसआर्म करने को तैयार है, अपनी सैन्य शक्ति कम करने को तैयार है। फिर उसके बाद मैंने आपको बताया यहाँ पर बीच में जो है वो एक एंग्लो जर्मन जो है वो ट्रीटी भी हुई थी, नेवल ट्रीटी, जिसमें germany ने अपनी नेवी की क्षमता जो है वो इंग्लैंड की नेवल क्षमता के पैंतीस परसेंट करने को करने का वादा किया था और कर भी रहे थे, राइट। सो वहाँ से ट्रीटी ऑफ वर्सेलीज भी बस्ट हो जाती है। तो वो सारे पॉइंट हम ऑलरेडी पिछले सेशंस में कवर कर चुके हैं, ठीक है। Now thereon Hitler began his campaign of rapid militarization. इसके बाद हिटलर ने अपनी मिलिट्री क्षमता को बढ़ाया। फिर उसके बाद उसने राइनलैंड को कंट्रोल किया, फिर ऑस्ट्रिया को कंट्रोल किया, फिर चेकोस्लोवाकिया को कंट्रोल किया, फिर अंत में पोलैंड पर अटैक किया, जिससे वर्ल्ड वॉर सेकेंड हमारा शुरू होता है, है ना। तो League of Nations disarmament conference में कोई फैसला नहीं निकाल सका, इस वजह से germany जो है वो रैपिड मिलिटराइजेशन की तरफ बढ़ा, that finally culminated into World War Two. So League of Nations के फेलियर की बात कर रहे हैं हम। लीग ऑफ नेशंस का काम क्या था कि वर्ल्ड वॉर टू होने से बचाना है, लेकिन इन सारे इवेंट्स की वजह से इवेंचुअली हो क्या रहा है, वर्ल्ड वॉर टू ही हो रहा है। क्योंकि जापान अगर अग्रेशन कर रहा है तो वो प्रेसिडेंट सेट कर रहा है कि इटली भी करे और germany भी करे, लीग कुछ नहीं कहेगा। और अगर ये अग्रेसिव कंट्रीज जो है वो एक्सपेंड कर रही है, अपनी इकॉनमी को स्ट्रॉन्ग कर रही है, that ultimately leads to World War Two, right. समझते हैं आप, कनेक्ट कर पा रहे हैं, I hope. आगे बढ़ते हैं। Now Italy attacks Abyssinia. अब इटली का एक जो है वो एग्रेशन देख लेते हैं, germany का भी देखेंगे हम, ठीक है। इटली अबिसिनिया पर अटैक करता है, और अबिसिनिया आप जानते हैं, मैंने आपको पहले बताया इथियोपिया के लिए दूसरा नाम है अबिसिनिया, ठीक है। इटली ने अबिसिनिया पर अटैक किया October nineteen thirty five, after the disarmament conference obviously, right. पहला पॉइंट देखिए, the Italian invasion of Ethiopia in nineteen thirty five was a final blow to the League. Final blow किस तरह, कि उसके बाद तो फिर किसी ने मानी ही नहीं, अभी तक तो फिर भी लीग की बात मान रहे थे, इसके बाद तो लीग की बात बिल्कुल भी नहीं सुनी गई, है ना। germany, क्योंकि इसके बाद तो germany ने फिर एग्रेशन किया, पहले जापान ने एग्रेशन किया, फिर इटली ने किया, उनकी प्रेसिडेंस लेकर फिर germany ने किया। और germany ने ये देखा कि कुछ नहीं कर रही है लीग, तो हम भी फिर एग्रेशन करते हैं, ठीक है। The League condemned Italy and introduced economic sanctions against it. Italy के अग्रेशन को कंडेम तो किया और इकोनॉमिक सैंक्शंस भी इंट्रोड्यूस किए। जापान के खिलाफ इकोनॉमिक सैंक्शंस भी इंट्रोड्यूस नहीं किए थे, इटली के खिलाफ इकोनॉमिक सैंक्शंस जो है वो इंट्रोड्यूस किए, लेकिन उससे कोई फायदा नहीं निकला।
वो इकोनॉमिक सैंक्शंस इतने वीक थे, नाम भर के थे कि इटली कोई फर्क नहीं पड़ा, क्योंकि इटली मेडिटरेनियन में है, मेडिटरेनियन ट्रेड पर इटली और फ्रांस का डोमिनेंस है। अगर टर्की स्ट्रांग हो जाता है तो उसका भी डोमिनेंस आ जाता है, ठीक है। Now however these sanctions were inadequate, है ना, सैंक्शंस क्या थे, इनएडिक्वेट थे। And despite them it is its Italy's economy did not suffer much. In fact Italy was able to, यहाँ पर इटलीज इकोनॉमी हो जाएगा, है ना। In fact Italy was able to complete the conquest of Abyssinia within a few months, May उन्नीस सौ छत्तीस। सो अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतीस से मई उन्नीस सौ छत्तीस तक, यानी एक साल के भीतर अबिसिनिया को इटली ने पूरा कॉन्कर कर लिया। बिसाइड्स इकोनॉमिक सैंक्शंस लगे उसके बाद भी, क्योंकि मैंने आपको बताया मेडिटरेनियन में है इटली, आराम से इटली जो है वो स्वेज कनाल वाले रास्ते से भी ट्रेड कर रहा है, इटली ब्लैक सी वाले रास्ते से भी ट्रेड कर रहा है, इटली जो है वो आपका मेडिट अटलांटिक ओशन से भी ट्रेड कर रहा है, इटली जो है वो आपका टर्की से भी ट्रेड कर रहा है, और स्वेज कनाल के रास्ते लाल सागर से भी, पर्शियन गल्फ से भी, हर जगह से। इटली के जो मर्चेंट्स हैं वो तो पुराने हैं, है ना। मैंने आपको बताया ना, आगे आने वाले सेशन में आपको समझाऊंगा जेनोवा और जो वेनिस के मर्चेंट्स हैं वो कितने पुराने हैं, ठीक है। Now next देखिएगा, those sanctions had been a mild but had been mild but Mussolini, अब देखिए सैंक्शंस लगाए गए, मुसोलिनी फासिस्ट लीडर, मुसोलिनी ने मान लिया उसको बहाना एग्रेशन करने का। मुसोलिनी ने कहा कि जब आप लोग आप लोग जब कॉलोनीज को एक्वायर करते हैं तब तो कोई दिक्कत नहीं होती, आप लोग कौन, फ्रांस और ब्रिटेन, और अगर इटली कौन इटली जो है वो कॉलोनी अगर एक्वायर कर रहा है तो आपको बहुत समस्या हो रही है, ऐसा क्यों, ठीक है। So Mussolini became angry nonetheless and began to improve relations with Nazi Germany. इसके बाद मुसोलिनी ने नाजी germany से रिलेशन बनाने शुरू करे। अदरवाइज मैंने आपको बताया था कि मुसोलिनी जो है वो ऑस्ट्रिया की एंटी नाजी गवर्नमेंट का सपोर्ट कर रहा था। आप मुझे ऑस्ट्रिया के उस चांसलर का नाम बताएंगे जिसका सपोर्ट मुसोलिनी ने किया था और उसको असैसिनेट कर दिया गया था, और फिर जब प्रो नाजी ऑस्ट्रियन लोगों ने जब ऑस्ट्रिया के सरकार को कंट्रोल करने की कोशिश करी तो मुसोलिनी ने अपनी सेना भेजी थी या इटली ने अपनी सेना भेजी थी और ऑस्ट्रिया का तख्ता पलट रोका था। लेकिन फाइनली फिर germany ने ऑस्ट्रिया को कंट्रोल कर ही लिया था। लेकिन आप मुझे उस चांसलर का नाम बताएंगे, ठीक है, ऑस्ट्रिया के। लेकिन इन इकोनॉमिक सैंक्शंस की वजह से मुसोलिनी ने फिर नाजी germany का साथ देना शुरू किया, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, the inability of League to protect the sovereignty of Ethiopia eroded the faith in smaller countries in it, ठीक है। अब देखिए इथियोपिया जो है वो हिस्सा था किसका, लीग ऑफ नेशंस का। अब इथियोपिया बोलता रहा कि भैया हमारी मदद करो, तुम लाल सागर में ही तो बैठे हो, ठीक है, सीरिया में और जॉर्डन वॉर्डन वाला जो पूरा एरिया यहाँ पर फ्रांस ही तो है, लाल सागर वाला जो इजिप्ट का जो अन्य एरिया यहाँ पर ब्रिटेन और फ्रांस बैठा है, हमारी मदद करने क्यों नहीं आ रहे हैं आप, ठीक है। जो हॉर्न ऑफ इजिप्ट है वहाँ पर ब्रिटेन बैठा है, हमारी मदद करने क्यों नहीं आ रहे।
सो, Italy अगर अग्रेशन करता है और इटली अगर डायरेक्टली ब्रिटेन के इकोनॉमिक इंटरेस्ट को हानि नहीं पहुंचा रहा है, तो ब्रिटेन जो है वो इटली के अग्रेसिव एक्सपेंशन में ज़्यादा हस्तक्षेप नहीं कर रहा है, क्योंकि ब्रिटेन जानता है कि इटली ने अगर खुलकर germany का साथ दे दिया तो ये germany, ऑस्ट्रिया, हंगरी, इटली अगर जुड़ गए तो वो जो मैंने पूरा कॉरिडोर बताया ना आपको, इस तरह जो कनेक्ट हो जाएगा germany से लेकर, germany हो गया, ऑस्ट्रिया हो गया, इटली हो गया, ठीक है, बल्कान हो गए, टर्की हो गया, उसके बाद ईरान जुड़ गया, अफगानिस्तान जुड़ गया, पाकिस्तान जुड़ गया और इंडिया जुड़, ये सारे अगर आपस में जुड़ गए तो एक नया ग्लोबल ऑर्डर बना लेंगे। और अगर इनका साथ गलती से रशिया ने दे दिया तब तो जो पुराना ऑर्डर है वो बिल्कुल ही तहस नहस हो जाएगा। तो ये डर ब्रिटेन का बना हुआ है, इसलिए इटली को कंसिलिएटरी पॉलिसी इटली के प्रति जो है वो अपनाई हुई है। बट स्टिल फैसले, कड़े फैसले लिए गए, इकोनॉमिक सैंक्शन दिया गया, लेकिन उस इकोनॉमिक सैंक्शन का कोई फायदा नहीं था। उसने, मुसोलिनी ने इनफैक्ट उस इकोनॉमिक सैंक्शन को बहाना बनाकर नाजी का साथ देना शुरू कर दिया, हिटलर का साथ देना शुरू कर दिया, है ना। इससे क्या हुआ, eroded the faith of smaller countries, जो छोटी कंट्रीज हैं उनका विश्वास उठ गया किससे, लीग ऑफ नेशन से। Now it also showed that when dealing with powerful aggressor league could practically do nothing, है ना। पावरफुल अग्रेसर के खिलाफ लीग जो है वो कुछ नहीं कर सकती, पावरफुल अग्रेसर जो है वो जो करना चाहता है वो करेगा ही। उसके एग्जाम्पल्स हमने जापान के केस में देखे और हमने इटली के केस में देखा, इसके बाद हम germany के केस में देखेंगे, है ना। आगे बढ़ते हैं। Now these developments encouraged Hitler to take aggressive steps. अब जापान भी कर रहा है, इटली भी कर रहा है, तो हिटलर को लगा कि मैं भी करता हूँ। अगर जापान और अगर जापान कर सकता है, इटली कर सकता है, तो मैं क्यों नहीं कर सकता, है ना। For instance he introduced conscription. अब अग्रेसिव स्टेप हिटलर ने क्या लिए, कंस्क्रिप्शन इंट्रोड्यूस कर दिया। कंस्क्रिप्शन का क्या मतलब है कि जो जर्मन लोग हैं उनको not voluntarily लेकिन ऑब्लिगेटरी रहेगा सेना में भर्ती होना, compulsory enlistment in army in March nineteen thirty five, and one year later directed German troops into the demilitarized zone of Rhineland. Demilitarized zone of Rhineland, ठीक है, मैंने आपको बताया ये तो राइनलैंड का जोन डीमिलिटराइज था आफ्टर ट्रीटी ऑफ वर्सेलीज, जिसमें से सार वाले रीजन को पंद्रह साल के लिए दिया गया था, किसे, फ्रांस के प्रोटेक्टोरेट में रखा गया था। और फिर बाद में जब वहां पर रेफरेंडम हुआ, ठीक है, नाइनटीन थर्टी फाइव में, तो सार के लोगों ने डिसाइड किया कि वो germany में जुड़ना चाहते हैं। जब ऐसा हुआ तो फिर germany ने, या जब ये रुझान दिखा हिटलर को, तो germany ने तुरंत जो है वो राइनलैंड को एक्वायर कर लिया, क्योंकि राइनलैंड है तो बेसिकली जर्मन स्पीकिंग लोगों का ही हिस्सा, ठीक है, जो एल्सास से लॉरेन से आगे वाला हिस्सा है, राइन रिवर वाला। सो I hope अगर आपके पास पिछले मैप होंगे तो वहाँ पर आप राइनलैंड समझ पाएंगे अच्छे से, ठीक है। उसके बाद बोथ ऑफ these steps, क्या क्या, कंस्क्रिप्शन और राइनलैंड पर कब्जा करना, were formal rejection of Versailles peace treaty which should have promoted strict action from the League. Rhineland को कंट्रोल किया कॉन्स्क्रिप्शन करा, सैन्य शक्ति बढ़ाई, ट्रीटी ऑफ वर्सलीज को डायरेक्टली वायलेट किया। अब यहाँ पर ट्रीटी ऑफ वर्सलीज को इन्फोर्स करने की क्षमता ब्रिटेन और फ्रांस दो राज्यों दो राष्ट्रों में है। अब फ्रांस जो है वो मेनलैंड यूरोप में है और फ्रांस का एंटी है germany, और फ्रांस चाहता है कि germany की शक्ति कम रहे, लेकिन ब्रिटेन चाहता है germany की शक्ति बढ़े। तो अगर germany अपनी सैन्य शक्ति को बढ़ाता है तो ऑब्वियसली उसका एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो सुदृढ़ होगा, डिसिप्लिन्ड होगा, इंडस्ट्री, और अगर वो राइनलैंड वाले इंडस्ट्रियल रीजन को कंट्रोल करता है जहाँ पर माइंस मौजूद है, कोल माइंस है बहुत सारी, सो इंडस्ट्रियली स्ट्रांग होगा germany, इकोनॉमी स्ट्रांग होगी और इवेंचुअली घूम फिर कर फायदा किसको होगा, ब्रिटेन को होगा। सो that means अगर germany इस तरह के अग्रेसिव स्टेप उठा रहा है तो ब्रिटेन कुछ नहीं कह रहा। क्यों नहीं कह रहा? क्योंकि ब्रिटेन के अपने इकोनॉमिक इंटरेस्ट है। लेकिन फ्रांस जो है वो समस्या में फंस गया है। फ्रांस को पता है कि अगर germany ज़्यादा इकोनॉमिकली स्ट्रांग हो गया तो मेनलैंड यूरोप में, तो हमने जो है वो ट्रीटी ऑफ वर्सेलीज में बहुत गलत किया germany के साथ, तो germany जो है वो हम पर ही उल्टा घूमकर वार करेगा, है ना। नेक्स्ट देखिए, ये पॉइंट फिर से पढ़ते हैं। Both of these steps were formal rejections of the Versailles peace treaty. कौन कौन से? कंस्क्रिप्शन करना और राइनलैंड को कंट्रोल करना, which should have prompted strict action from the League, लेकिन नहीं हुआ स्ट्रिक्ट एक्शन, है ना। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि ब्रिटेन के अपने इकोनॉमिक इंटरेस्ट थे। But Hitler was indeed proven right. Hitler सही प्रूव किया गया। हिटलर हमेशा से कहता था कि जो लीग है ये कैपिटलिस्ट जो लोग हैं इनके अपने इंटरेस्ट हैं, लीग कोई जो है वो आपको कलेक्टिव सेफ्टी नहीं देगी। अगर इनके इंटरेस्ट में कोई भी समस्या होती है ना, अगर इनके इंटरेस्ट का हनन होता है तो ये मदद नहीं करेंगे आपकी, ठीक है। हिटलर क्लियरली बोलता था बात ये। Now further these offences were not raised at League Council. अब लीग की जो काउंसिल बैठती थी, अगर डिस्कशन होते थे तो वहां पर germany को जो है वो कंडेम नहीं किया गया खुलकर, वर्बली क्रिटिसाइज किया जाता था, लेकिन ये नहीं कहा जाता था कि सैन्य जो है वो शक्ति का प्रयोग करके germany को कंट्रोल में लाया जाए, ऐसा कुछ नहीं कहा गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Now weaknesses of League, League की वीकनेसेस देखते हैं क्या क्या है। सो, अभी तक हमने देखा कि लीग जो है वो जो अग्रेसर्स है उनके खिलाफ कुछ नहीं कर पा रहा। जापान का एग्जाम्पल लिया, इटली का एग्जाम्पल लिया, germany का एग्जाम्पल लिया। अब देखते हैं प्रॉपर जो है वो वीकनेसेस क्या क्या है। पहला पॉइंट देखिएगा, established as a part of peace treaties. पहली वीकनेस ये है किसकी, लीग ऑफ नेशंस की, कि ये पीस ट्रीटीज का हिस्सा बनकर एस्टेब्लिश हुई है। ये कोई अलग ऐसा ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, ठीक है, जो कि राष्ट्रों ने जुड़कर प्रोएक्टिवली बनाया गया हो। पीस ट्रीटीज तो पीस ट्रीटीज तो होती ही है युद्ध के बाद। सो पीस ट्रीटीज के माध्यम से लीग ऑफ नेशंस बनी है, तो कुछ ज़्यादा स्ट्रांग उसके पीछे जो है वो मोटिव नहीं है, ठीक है। आइए देखते हैं। Now the provisions, पहला पॉइंट देखिएगा, the provisions for the establishment of League were made a part of various peace treaties signed by victorious countries with central powers, ठीक है।
वेरियस पीस ट्रीटीज जिसमें विक्टोरियस कंट्रीज ने साइन करी किससे, सेंट्रल पावर से। तो आप ट्रीटी ऑफ वर्सलीज का नाम तो जानते हैं, उसके अलावा बाकी ऑस्ट्रिया के साथ कौन सी ट्रीटी हुई, हंगरी के साथ कौन सी हुई, बुल्गारिया के साथ कौन सी हुई और टर्की के साथ कौन सी हुई, इन चारों ट्रीटीज का नाम आप मुझे कमेंट में बताएंगे, ठीक है। इन ट्रीटीज के तहत जो है वो लीग ऑफ नेशंस बना है और सबसे पहली जो है वो germany के साथ कौन सी है, वर्सलीज की है। बाकी की इन चार ट्रीटीज का नाम आप मुझे बताएंगे, ऑस्ट्रिया हंगरी के साथ कौन सी, बुल्गारिया के साथ कौन सी और टर्की के साथ कौन सी ट्रीटी हुई थी वर्ल्ड वॉर वन के बाद, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा। Now this made the league seem like a puppet organisation. League क्या है, एक पपेट ऑर्गेनाइजेशन ही है, ही थी मतलब, है ना, ऑफ the victorious countries, क्योंकि ब्रिटेन और फ्रांस ने जो ट्रीटीज करवाई हैं जबरदस्ती थोपी गई हैं सेंट्रल शक्तियों पे, ठीक है, सेंट्रल शक्तियों पे जो ट्रीटीज थोपी गई हैं उस ट्रीटी के तहत जो है वो ये लीग ऑफ नेशंस बनी है, है ना। तो ये League of Nations heavily influenced है किसके इंटरेस्ट से, ब्रिटेन और फ्रांस, और खास तौर पे ब्रिटेन, ठीक है। Thus right from its inception many countries became prejudiced towards the league which became a hindrance in widening its base, ठीक है। बहुत सारी कंट्रीज जैसे भारत है, भारत के वैसे भारत हिस्सा तो ब्रिटेन का ही है, लेकिन भारत के लीडर्स ने ओपनली लीग ऑफ नेशंस को कंडेम किया कि ये तो साफ साफ ब्रिटेन की पपेट है, ठीक है। जापान ने, चाइना ने कंडेम किया काफी हद तक, रशिया कंडेम कर रहा था, इटली नाराज था, जापान तो यूज करना चाहता था, बट स्टिल ये तो बड़ी कंट्रीज की बात कर रहा हूँ, जो छोटी कंट्रीज है वो तो ओपनली कहते थे कि ये लीग ऑफ नेशंस जो है वो ब्रिटेन और फ्रांस के अपने पर्सनल इंटरेस्ट के लिए बनी, ठीक है। Now next point देखिएगा, furthermore furthermore the league was entrusted with the duty of implementing the peace treaties which were definitely biased toward many countries. अब देखिए, लीग पर जिम्मेदारी थी कि पीस ट्रीटीज को इंप्लीमेंट करवाया जाए। पीस ट्रीटीज के तहत क्या था, वॉर रेपरेशन देने थे, ठीक है, उसके अलावा डिसआर्मामेंट करना था, और उसके अलावा जो बाउंड्रीज बटी थी राष्ट्रों की उनकी इकोनॉमी को डेवलप करना, वो सारी चीज़ें जो है वो लीग ऑफ नेशंस को हैंडल करना था। लेकिन लीग ऑफ नेशंस के पास कोई ऐसी खास, सभी राष्ट्रों के पास अथॉरिटी नहीं थी। मैंने आपको बताया ब्रिटेन और फ्रांस मुख्यतः जो है वो रोल निभा रहे थे इसमें। तो ये ब्रिटेन तो लीग ऑफ नेशंस ने ऐसे ही कदम उठाए जिससे ब्रिटेन और फ्रांस का ही फायदा हुआ। एग्जाम्पल लेते हैं लिटन कमीशन। लिटन कमीशन ये कह रहा था कि मंचूरिया चाइना को ना दिया जाए, मंचूरिया जो है वो लीग ऑफ नेशन को कंट्रोल करने दिया जाए। वहां पर अपनी टांग अड़ा रहे हैं, वहां पर जापान और चाइना लड़ रहे हैं, उसमें लीग ऑफ नेशंस अपनी टांग अड़ा रहे हैं। तो ये एक एग्जाम्पल है, हर जगह ऐसा किया उन्होंने, ठीक है। बायस्ड रहा, बायस्ड टुवर्ड्स मैनी कंट्रीज, और मैनी में से कौन से, कौन कौन, ब्रिटेन और फ्रांस और इनकी कॉलोनीज और या इनके जो खास एलाइज हैं वो, राइट। Now जैसे कि कनाडा हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, भारत हो गया। भारत को भी काफ़ी कुछ हद तक फायदा हुआ, लेकिन भारतीय जनता को नहीं, भारत में जो अंग्रेजी प्रशासन है उसको फायदा हुआ, है ना।
This reinforce the perception that the League was an imperial organ. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। लीग क्या है? लीग एक इंपीरियल ऑर्गन है ऑफ the western countries, यानी कि लीग जो है ना वो एक नया चेहरा है कॉलोनाइजेशन करने का या इंपीरियलिस्टिक अप्रोच अपनाने का। किनके द्वारा? इन कैपिटलिस्ट राष्ट्रों द्वारा या जो इंपीरियलिस्टिक नेशन है उनके द्वारा। इंपीरियलिज्म फैलाने का ही एक तरीका है लीग ऑफ नेशन, जिसके तहत ये टेरिटरी एक्वायर कर रहे हैं। क्योंकि इटली ने जब इथियोपिया को एक्वायर किया किसी ने कुछ नहीं कहा, जापान ने मंचूरिया को एक्वायर किया, इंपीरियलिस्टिक राष्ट्र है ना ये, क्या लीग ऑफ नेशंस ने कुछ कहा? नहीं ना, ठीक है। तो जो इंपीरियलिस्टिक राष्ट्र है वो एक्सपेंड कर रहे हैं तो लीग कुछ नहीं कहेगा। तो बेसिकली ये एक इंपीरियल ऑर्गन ही है, ये कोई एक कलेक्टिव जो है वो सिक्योरिटी प्रोवाइड करने वाला इंस्टीट्यूशन नहीं है, क्योंकि उसके बाद खुद की कोई ऐसी सेना ही नहीं थी पहली बात तो, है ना। इन राष्ट्रों के पास सेनाएं थी लेकिन लीग की पर्टिकुलर कोई सेना नहीं थी ना। जैसी यू एन की बात आगे करेंगे, जैसे यू एन के पास जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेज है, ठीक है, यू एन एनफोर्स कर सकता है अपनी पॉलिसीज को, ठीक है। आगे देखिए, now non involvement of U S. अब यू एस जैसी बड़ी शक्ति नहीं जुड़ती है लीग ऑफ नेशंस में, ये लीग ऑफ नेशंस की वीकनेस का एक बहुत बड़ा कारण रहता है। कैसे रहता है ये देखते हैं। पहला पॉइंट है, despite emerging as most powerful country, पहले विश्व युद्ध के बाद यू एस जो है वो देखिए, पहले विश्व युद्ध से पहले विश्व युद्ध से पहले यू के आप मान सकते हैं कि ग्लोबल सुपर पावर था because of its navy and its expanding expanded empire. लेकिन फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में यू के को जो फाइनेंशियल लॉसेज हुए हैं उसके तहत इन्हें जो यू एस से उधार लेना पड़ा है, तो बेसिकली इनका एम्पायर चाहे कितना भी बड़ा हो लेकिन है तो ये उधार में ना, किसके? यू एस के। तो that means U S is superior power than U K. तो वर्ल्ड वॉर वन के बाद यू एस जो है वो एक ग्लोबल सुपर पावर के रूप में उभरा, क्योंकि बाकी सब जो है वो फंसे हुए थे किसमें, डेप्ट में फंस गए थे, और यू एस ने ही फंसाया था सबको डेप्ट में, ठीक है। So despite emerging as the most powerful country of the world, the U S adopted a policy of isolation. अब यहाँ पर सबसे पावरफुल नेशन है, इसको सभी राष्ट्रों के इकोनॉमी को रेगुलेट करने के मतलब या तो पीस को पीस को मेंटेन करने के लिए प्रोएक्टिवली काम करना चाहिए था। अगर लीग इस, इतना ही नोबल एक इंस्टीट्यूशन है तो पीस को एनफोर्स करने के लिए यू एस को प्रोएक्टिवली काम करना चाहिए था, लेकिन यू एस ने अपनाई पॉलिसी ऑफ आइसोलेशन। क्यों? क्योंकि यू एस के लोगों ने कहा कि हमें यूरोप के मामलों में नहीं उलझना, कल को यूरोप में अगर कोई युद्ध होता है तो हम क्यों वहां पर जाएं उलझने। और मैंने आपको यू एस का इकोनॉमिक स्टैंड तो बताया है कि यू एस चाहता है कि हर पार्टी से फायदा हो। मान लीजिए कल को फ्रांस और germany फिर से भिड़ते हैं आपस में, ठीक है, तो फ्रांस से भी फायदा हो और germany से भी फायदा हो, किसे? यू एस को। तो अगर यू एस न्यूट्रल रहता है, लीग ऑफ नेशन से बाहर रहता है, तो लीग ऑफ नेशंस या लीग ऑफ नेशंस से लड़ने वाली जो भी शक्ति है, चाहे लीग ऑफ नेशंस में अंदर में युद्ध हो या बाहर से कोई लीग ऑफ नेशंस पर आक्रमण करे, दोनों साइड को फंडिंग दे यू एस, दोनों साइड से बिजनेस करे यू एस। यू एस का ये इकोनॉमिक स्टांस था ही, ठीक है।
Now the U S Senate refused, U S Senate ने रिफ्यूज कर दिया to sign the Treaty of Versailles, Treaty of Versailles को रेटिफाई नहीं किया यू एस ने, और withdrew from League of Nations and rejected the League, है ना, रिजेक्ट कर दिया, विड्रू नहीं किया, रिजेक्ट कर दिया, ज्वाइन ही नहीं किया तो विड्रू करने का सवाल ही नहीं होता, रिजेक्ट कर दिया उन्होंने। Now this deprived the League of a powerful member. अगर यू एस जैसा पावरफुल मेंबर लीग में रहता है तो यू एस अगर अपनी गन बोट पॉलिसी का इस्तेमाल करे, अपनी सेनाई शक्ति दिखाए, तो इटली को झुकना पड़ सकता है, ठीक है। लेकिन यू एस ने ऐसा नहीं किया क्योंकि इटली के साथ ट्रेड करना है, इटली को डराना थोड़ी है, इटली के साथ ट्रेड करना है, है ना। तो यू एस इसलिए दूर रहा। ये आप समझ रहे हैं ना यू एस का इकोनॉमिक इंटरेस्ट क्या है, यू एस को सबके साथ ट्रेड करना है, इसलिए यू एस किसी के झगड़े में नहीं उतरा। तुम लड़ते रहो, तुम्हें अपना इंपीरियलिस्टिक एक्सपेंशन करना है करो, हम तुम पे इकोनॉमिक कंट्रोल रखेंगे। यू एस का ये खेल है, ठीक है। Now this deprived the League of a powerful member whose presence would have been a great psychological and financial benefit. अगर यू एस जैसा कोई देश रहता है तो एक साइकोलॉजिकल और फाइनेंशियल बेनिफिट है। फाइनेंशियल बेनिफिट क्या है कि समय समय पर लीग को फाइनेंशियल हेल्प तो मिलेगी क्योंकि यू एस का एक्सपोर्ट बढ़ा है। और साइकोलॉजिकल असर ये रहता है कि यू एस जैसी अगर बड़ी सैन्य शक्ति लीग में रहती है तो यू एस जो है वो अपनी सेना के रूप सेना सेना से डरा सकता है दूसरे राष्ट्रों को। लेकिन यू एस ऐसा नहीं चाहता ना, यू एस अपने इकोनॉमिक रिलेशंस खराब नहीं करना चाहता, यू एस चाहता है कि मेरे रिलेशन सबके साथ बने रहें, ठीक है। Now next चीज देखिएगा, so non involvement of U S आपको समझ आता है, यू एस के इकोनॉमिक इंटरेस्ट की वजह से, ठीक है। Next, side lining important countries, important countries को नहीं इंक्लूड किया गया या उनसे जो है वो सलाह मशवरा नहीं लिया गया। इंपॉर्टेंट कंट्रीज जैसे कि germany और रशिया, ठीक है, ये दो बहुत इंपॉर्टेंट कंट्रीज। रशिया के पास वास्ट एम्पायर है, वास्ट नेचुरल रिसोर्सेज की भरमार है, ह्यूमन रिसोर्सेज की भरमार है, और germany के पास क्या है, कैपिटलिस्ट की भरमार है। उनको नहीं जोड़ा गया, उनसे खास जो है वो नहीं मशवरा लिया गया, ठीक है। देखते हैं कैसे। Now during the initial years of League, खास तौर पे खास तौर पे इनिशियल ईयर्स में, क्योंकि बाद में तो फिर germany की इंपॉर्टेंस बढ़ी, लेकिन initial year of League both Germany as well as U S S R was denied membership. दोनों जो है वो मेंबर नहीं थे, germany बाद में मेंबर बनाए। आप मुझे तुरंत कमेंट में बताएंगे germany मेंबर कब बनाया और यू एस एस आर मेंबर कब बनाया, दोनों मैंने आपको पिछले सेशन में बताए हैं, ठीक है। Now though eventually they were allowed to join, अच्छा चलो यहाँ पर नेक्स्ट स्टेटमेंट में है ही, Germany in nineteen twenty six and U S S R in nineteen thirty four, ठीक है।
But absence of these such powerful countries in its formative years had already done considerable damage to the league in both financial as well as psychological sense. देखिए शुरू में अब लीग मजबूत कब होती, जब सभी ये कैपिटलिस्ट या कम्युनिस्ट राष्ट्र जुड़कर जो है वो पीस की तरफ काम करते, क्योंकि लीग क्या है, पीस एस्टेब्लिश करने के लिए बनी थी, ठीक है। तो germany और यू एस एस आर जैसे बड़े राष्ट्र अगर लीग में नहीं है, ठीक है, तो ये बात साफ दिखती है कि लीग तो फिर ब्रिटेन और फ्रांस की ही मदद कर रहा है, क्योंकि germany और यू एस एस आर जैसे राष्ट्र हैं ये दूसरे ध्रुव की तरह काम कर सकते हैं, यानी एक यानी यूनिपोलर नहीं रहेगा माहौल, वहां पर दो पोल्स हो सकते हैं, हो सकता है कि तीन बड़ी शक्तियां आ जाएं, चार बड़ी शक्तियां आ जाएं। That means एक हेल्दी वहां पर माहौल कंपटीशन का भी रहेगा और दूसरे अगर पावरफुल मत रहेंगे तो मोनोपोली नहीं क्रिएट होगी किसी की, है ना। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। आगे बढ़ते हैं। The conference of ambassadors, next चीज आती है एम्बेसडर्स की कॉन्फ्रेंस क्या है। अब ये आपको समझना पड़ेगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। कॉन्फ्रेंस ऑफ एम्बेसडर क्या है। Conference of ambassadors were started as a temporary measure. Conference of ambassador एक टेम्पररी मेजर था, ठीक है। क्या था ये समझते हैं। Temporary measure so that important functions could be continued until league machinery was ready. अब देखिए लीग ऑफ नेशंस एस्टेब्लिश करना है, लेकिन विश्व युद्ध के खत्म होने के बाद और league of nation formally start होने के बीच में कॉन्फ्रेंस ऑफ एम्बेसडर एस्टेब्लिश की गई। और ये बेसिकली क्या है कि जितने भी विक्टोरियस या अन्य जो भी लीग के साथ लीग में जो शामिल होने वाले राष्ट्र हैं उनके प्रतिनिधि थे, ये एम्बेसडर्स थे उनके, ठीक है। और उनके एम्बेसडर्स ने मिलकर एक कॉन्फ्रेंस बनाई और उन्होंने ही जो है वो एक प्रोविजनल लीग की तरह काम किया। सो आप क्लियरली देख सकते हैं कि अगर लीग में ब्रिटेन और फ्रांस का बड़ा हाथ था तो ये एम्बेसडर्स में भी ब्रिटेन, फ्रांस, इटली, जापान जैसी बड़ी इंडस्ट्रियल शक्तियों के ही एम्बेसडर स्ट्रांग रहे होंगे obviously, right. Now however the conference continued to function conference continued to function. Conference का काम क्या था कि केवल ये प्रोविजनल थी जब तक लीग बन ना जाए, लेकिन लीग बनने के बाद भी ये कॉन्फ्रेंस काम करती रही, ठीक है। After the expiry period this created two competing centres, दो कंपीटिंग सेंटर क्रिएट हो गए। कौन कौन से? एक जो लीग है और दूसरे ये एम्बेसडर्स। देखिए क्या, of decision making leading to confusion and illogical actions. Illogical actions लिए गए। बेसिकली क्या है कि ये जो एम्बेसडर्स हैं ये किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं? ये इन स्ट्रॉन्ग राष्ट्रों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और लीग में अन्य छोटे बड़े राष्ट्र भी हैं। तो लीग जो है वो इन एम्बेसडर्स के साथ खींचतान लीग की चली रहती थी, ठीक है, जिसमें मुख्यतः पर एम्बेसडर ही जीतते थे। क्यों? क्योंकि एम्बेसडर जो है वो ये स्ट्रॉन्ग राष्ट्रों के थे, जैसे मैंने आपको गिनाया ना, ब्रिटेन, फ्रांस, जापान, इटली, ये सब राष्ट्रों के, right. Now at times the conference ignored the league, conference ignored the league and got precedence over the league.
है ना। कॉन्फ्रेंस के फैसले जो हैं वो लीग के ऊपर रखे गए। For instance in nineteen twenty League rightly supported Lithuanian in her claim of Vilna. अब विल्ना एक शहर है जो लुथियानिया चाहता था कि हमें मिले। अब लीग ने कहा कि लुथियाना को विल्ना मिलना चाहिए, which had forcefully been annexed from Poland. Poland से अनेक्स किया गया था Vilna. But conference of ambassador overrode the League and awarded Vilna to Poland. Vilna जो है वो पोलैंड को दिया गया। अब विल्ना पर लड़ाई क्यों है? बेसिकली इंडस्ट्रियल रीजन है। ये था किसका? लुथियानिया का। लुथियानियन भाषा बोलने वाले लोग यहाँ पर थे और ये दे दिया गया पोलैंड को। अब पोलैंड इतना खास क्यों है, आगे आने वाले सेशन में डिस्कस करेंगे हम पोलैंड इतना खास क्यों है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर इस पॉइंट को रोक कर रखिएगा क्योंकि यही विल्ना वाला जो फंडा है ये आगे मैं डिस्कस करूंगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Another example was Corfu incident. तो कॉर्फू कोर्फू इंसिडेंट मैंने आपको बताया था कि एक इटालियन ब्यूरोक्रेट को मार दिया गया था कोर्फू में, ठीक है, जिसको बहाना बनाकर इटली ने अपनी फोर्सेस ग्रीक मतलब ग्रीस में उतार दी थी और उन्होंने काफ़ी बड़ा हिस्सा जो है वो ग्रीस का एक्वायर कर लिया था, ठीक है। So another example was Corfu incident in which on a trivial prospect Italian forces occupied the Greek island Corfu and demanded huge compensation. वैसे ट्रिवियल क्या था यहाँ पर, एक इटालियन इटालियन ब्यूरोक्रेट की हत्या की गई थी, ठीक है। Now despite Italy being clear aggressor, Italy क्या है, एक क्लियर अग्रेसर है। अब देखिए हत्या की गई है तो हत्या के बदले इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए, सजा होनी चाहिए, लेकिन इटली ने क्या किया, अग्रेसिवली कोर्फू को ऑक्यूपाई कर लिया और कहा कि कंपेंसेशन दीजिए, ठीक है। तो ये जो कंपेंसेशन की डिमांड है ये कॉन्फ्रेंस ने एक्सेप्ट करी और लीग ने रिजेक्ट करी और लीग की बात नहीं मानी गई, कंपनसेशन देना पड़ा ग्रीस को, किसे, इटली को, right. Conference of ambassadors ordered ordered Greece to pay the full amount demanded, right. These events made it clear that real power was only in hands of victorious countries. अब देखिए ये ना एग्जाम्पल्स हैं, आंसर जब आप लिखेंगे ना तो आंसर में ये लिखेंगे कि जो विक्टोरियस कंट्रीज है, भले ही वो लीग के मेंबर के रूप में हो या वो कॉन्फ्रेंस ऑफ एम्बेसडर के रूप में हो, जो विक्टोरियस कंट्रीज के जो मेंबर हैं उन्हीं की चल रही थी। और विक्टोरियस कंट्रीज कौन सी, ब्रिटेन, फ्रांस, इटली, ठीक है, उन्हीं, और जापान अगर हम रख लें तो ठीक है, जापान की भी वैसे इतनी नहीं चल रही, जापान थोड़ा दूर है, लेकिन यूरोपियन शक्तियों की बात करें तो ठीक है। अब एम्बेसडर किस किस के हैं देखिएगा, victorious countries as conference consisted of ambassadors of Great Britain, Italy, Japan and foreign minister of France, ठीक है, only the victorious powers.
इनहेरेंट, अब ये आप समझ गए, तो यहां से हमें पता चलता है कि जो एम्बेसडर्स हैं या सिंपली जो विक्टोरियस शक्तियां हैं वो स्ट्रांग थी लीग में, उसके एग्जाम्पल्स हमें ये सब देखने को मिले। अब देखते हैं इनहेरेंट वीकनेस, मतलब विश्व युद्ध के पहले और विश्व युद्ध के दौरान से क्या क्या समस्याएं जो हैं वो इनहेरेंट करी है लीग ने। देखिएगा, the covenant of the league, covenant यानी जो ये ग्रुप है, ये जो लीग है, right, was itself full of weaknesses which more often than not hampered effective and prompt decision making. Effective और प्रॉम्प्ट मतलब जो तुरंत लिए जाने वाला है, यानी राइनलैंड पर जब राइनलैंड को अग्रेसिवली एक्वायर किया germany ने, कुछ नहीं कहा गया। इथियोपिया को इटली ने एक्वायर किया, इकोनॉमिक सेंक्शन लगाए, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इकोनॉमिक सेंक्शन नहीं लगाए। मंचूरिया पर जापान ने एक्वायर किया, किसी ने कुछ नहीं कहा, ठीक है ना। Firstly all decisions were taken by unanimous voting. अब देखिए क्यों है समस्या, क्या है कि यूनानिमस वोटिंग से सारे डिसीजन लिए जाने हैं, ठीक है। अब यूनानिमस तो माहौल कभी आएगा ही नहीं, यूनानिमस तो कभी हो ही नहीं पाएगा ना सिस्टम, क्योंकि सभी एक मत नहीं रखते हैं, ठीक है। Which prove to be a time consuming process, जो कि एक टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस था। नेक्स्ट देखिए, Secondly the league lacked a military force. League की क्या नहीं थी, एक मिलिट्री फोर्स नहीं थी। ये एक बहुत बड़ा पॉइंट है कि लीग के पास मिलिट्री फोर्स ना होना, ठीक है। लीग के पास मिलिट्री फोर्स नहीं है तो लीग अपने जो भी उनके फैसले हैं वो एनफोर्स नहीं कर सकती। लाइक you N है, यू एन के पास आज के डेट में अपनी खुद की सिक्योरिटी फोर्सेज है, तो यू एन अपने फैसलों को एनफोर्स करा सकती है, लीग नहीं कर सकती थी ऐसा, ठीक है। Which hampered the implementation process, implementation process hamper हो जाता है। Thirdly under each member country was to decide for itself whether or not to fight in a crisis. अब जो कंट्रीज हैं वो खुद डिसाइड करेंगी कि दूसरे के क्राइसिस में मदद करनी है, यानी ऑब्लिगेटरी नहीं था। यानी मान लीजिए कि कल को अगर मान लीजिए जो इथियोपिया पर अटैक हुआ तो भारत इथियोपिया की एड पर आएगा ऐसा ऑब्लिगेशन नहीं था। अगर ब्रिटेन चाहता है तो भारतीय सैनिक वहां पर मदद करने के लिए आ सकते हैं, ठीक है। इसलिए इथियोपिया की मदद करने कोई नहीं आया। Which made the doctrine of collective security, ठीक है, कलेक्टिव सिक्योरिटी इम्प्रैक्टिकल हो गई, क्योंकि जब मदद करने कोई आएगा ही नहीं समय पर तो काहे की कलेक्टिव सिक्योरिटी। कलेक्टिव सिक्योरिटी का मतलब यह है कि अगर आपको समस्या हो तो हम मदद करने आएंगे, हमें समस्या होगा तो आप आप मदद करने आएंगे। इससे एक सेंस बन जाएगी कि पंगा ना लिया जाए, क्योंकि बाकी सब शक्तियां दूसरी, मान लीजिए इथियोपिया पर अटैक करता है अगर इटली, तो यहाँ पर अगर जापान, ब्रिटेन, फ्रांस सभी मदद करने आ जाते हैं तो इटली को पीछे हटना पड़ता।
राइट। और अगर लीग ऑफ नेशंस के जो भी लीग ऑफ नेशंस की जो भी गाइडलाइंस थी उसमें ये बात क्लियरली लिखी होती कि ऐसा करना ही पड़ेगा, ऑब्लिगेशन होती, तो इटली कभी भी अग्रेशन नहीं करता, सोच समझ के करता है ना, क्योंकि सामने से फिर ब्रिटेन, फ्रांस और जापान उतर जाते मदद करने इथियोपिया की, लेकिन ऐसा था नहीं। सो जो कलेक्टिव सिक्योरिटी की जो भावना क्रिएट करने की कोशिश की गई थी लीग ऑफ नेशन द्वारा, वो एक फॉल्स नोशन था, right. Now and lastly, whenever any serious attempts were made to strengthen the covenant, they failed because unanimous vote was needed to change it. अगर कलेक्टिव सिक्योरिटी लाने के लिए अगर ये डिसाइड करना हो कि मदद करना ऑब्लिगेटरी है, इस तरह का अगर कोई बड़ा फैसला लेना हो लीग को, तो क्या चाहिए उन्हें? उन्हें चाहिए यूनैनिमस वोट, और यूनैनिमस वोट तो कभी आ ही नहीं पाता था। तो एक ये बहुत बड़ी समस्या थी। सो I hope यहाँ से आपको लीग की इनहेरेंट प्रॉब्लम्स जो है वो समझ आई होंगी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिएगा। अब great depression of nineteen twenty nine and evaluation evaluating the league, ठीक है। अब नाइनटीन ट्वेंटी नाइन का जो ग्रेट डिप्रेशन आया और फिर इवेल्युएशन करते हैं लीग का कि क्या कुछ पॉजिटिव पॉइंट हम निकाल सकते हैं या सिर्फ हम नेगेटिव नेगेटिव बोले जा रहे हैं, क्योंकि आंसर राइटिंग में आपको एक बैलेंस आंसर लिखना होता है ना, ठीक है। आपको pros and cons, positive negative, जब आप क्रिटिकली एनालाइज करने के बाद आते हैं तो आपको सभी एस्पेक्ट्स को देखना पड़ता है, तो हम सभी एस्पेक्ट्स कवर करेंगे, ठीक है। पहला पॉइंट देखिएगा, now the economic meltdown of nineteen twenty nine, ये मैंने आपको बताया था, यू एस का जो इकोनॉमिक सिस्टम है वो क्रैश हुआ। यू एस का इकोनॉमिक सिस्टम जो है वो यूरोप के इकोनॉमिक सिस्टम को कंट्रोल कर रहा था, और यूरोप का इकोनॉमिक सिस्टम यूरोप की सारी कॉलोनीज जितने भी, चाहे वो फ्रांस की हो, ब्रिटेन की हो, germany की तो छिन गई थी खैर, लेकिन जितने भी कॉलोनीज हैं यूरोप की वो यूरोपियन इकोनॉमिक सिस्टम पर डिपेंडेंट थी, और यूरोपियन इकोनॉमिक सिस्टम यू एस के इकोनॉमिक सिस्टम पर डिपेंडेंट था। तो अगर यू एस का इकोनॉमिक सिस्टम चरमरा जाता है, अगर ये फेल होता है, तो एक चेन रिएक्शन है, तो ग्लोबल रिसेशन आया, ठीक है। इकोनॉमिक मेल्टडाउन हुआ नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में। इसी तरीके का हमें दो हज़ार आठ में भी देखने को मिला था, ठीक है। Now countries would suffer from rising unemployment. Economic meltdown का मतलब क्या है? नौकरियां नहीं है, ठीक है, राइजिंग अनएम्प्लॉयमेंट है। Failing living standards, living standard गिरते जा रहे हैं, लोगों को जो सड़कों पर रहना पड़ रहा है, खाने के लिए लड़ना पड़ रहा है एक दूसरे से, बुरा हाल है। Extreme hardships for the masses. This had two main negative consequences. दो मेन नेगेटिव कंसीक्वेंसेस है, देखिए क्या है, मैं अब समझाता हूं आपको। जब इकोनॉमी डूब रही है तो इकोनॉमी को रिवाइव करने के लिए कठिन फैसले लेने अनिवार्य हैं, है ना। और अगर कठिन फैसले लेने हैं तो that means, कठिन फैसले का कहने का मतलब कि हो सकता है कि इंपीरियलिज्म बढ़ाना पड़े, हो सकता है कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन लाने के लिए मजदूरों का हनन करना पड़े।
सो, ऐसे में बहुत सारी समस्याएं जो है वो जनता के लिए बढ़ती है। आइए देखते हैं, एग्जाम्पल्स उठाएंगे, ठीक है। नेगेटिव कंसिक्वेंसेस देखते हैं, टू मेन नेगेटिव कंसिक्वेंसेस। पहला देखते क्या है, firstly the growing economic crisis took the focus of world community away from the peace initiative. Economic crisis इतना ज़्यादा है कि पीस के बारे में कोई सोच ही नहीं रहा था। सबको ये था कि भाई खाने को मिले, ठीक है, चाहे लड़ झगड़ के मिले, कैसे मर्जी मिले, खाने को मिले, पहले अपनी जनता की जो भूख है ये भूख मिटाई जाए, क्योंकि पीस इनिशिएटिव्स तो लिए जा रहे थे, क्योंकि मैंने आपको बताया था लोकार्नो स्पिरिट अभी चल रही थी, लेकिन ग्लोबल रिसेशन के बाद जो है वो germany ने क्या कहा, germany ने कहा कि हमारी जनता अगर भूखी मर रही है तो ये तुमने जो इकोनॉमिक सिस्टम बनाया है उसकी वजह से, हम तो एक अलग इकोनॉमिक सिस्टम बना रहे थे जिससे हमने सबने फूलना था, सबने जो है वो खुश रहना था। उस साइड से कम्युनिस्ट कह रहे हैं कि ये जो कैपिटलिस्ट इकोनॉमिक सिस्टम है इसकी वजह से सभी को समस्या झेलनी पड़ रही है, ठीक है। तो सभी ने मतलब ये जो जो जीतने वाली शक्तियां नहीं है, लाइक germany होगी, रशिया हो गई, इन सब ने क्रिटिसाइज किया यू एस और यू के और फ्रांस के इकोनॉमिक सिस्टम को, ठीक है। सो पीस इनिशिएटिव्स तो अभी होल्ड पे चले गए, ठीक है। And reduce relevance of league, league की रेलेवेंस भी घट गई। Secondly more secondly and more importantly the hardship of masses gave rise to extreme right wing governments. जनता परेशान है और जनता परेशान है इसलिए ऐसी राइट विंग गवर्नमेंट्स उभर के आ गई जिन्होंने जनता को उकसाना शुरू किया कि तुम्हारी समस्याओं की जड़ ये ये वेस्टर्न शक्तियां हैं, हमें इनके इकोनॉमिक चंगुल से बाहर निकलना है, अपना इकोनॉमिक सिस्टम एस्टेब्लिश करना है। तो यहाँ पर नाजी पार्टी जो है वो germany में उभर कर आती है, मुसोलिनी और शक्ति पकड़ता है इटली में, ठीक है, स्टालिन और शक्ति पकड़ता है रशिया में। Now it was these countries who openly challenged, खासतौर पे जापान, इटली और Germany openly challenged the league, refused to keep to the rules and took a serious series of actions which culminated in World War Two. जैसे कि इटली ने अबिसिनिया को कंट्रोल किया, फिर जापान ने मंचूरिया को कंट्रोल किया, फिर germany ने राइनलैंड को, फिर ऑस्ट्रिया को, फिर चेकोस्लोवाकिया को, फिर जब पोलैंड को germany ने एक्वायर किया तब जाके युद्ध छिड़ गया, तब हद हो गई। तो ये पोलैंड पर जाकर ही क्यों हद हुई, पोलैंड की इतनी, ये पोलैंड की इंपॉर्टेंस क्या है? इथियोपिया पर कंट्रोल किया तो विश्व युद्ध क्यों नहीं छिड़ा, चेकोस्लोवाकिया तक भी कंट्रोल किया तो विश्व युद्ध क्यों नहीं छिड़ा, पोलैंड को ही जब germany ने अटैक किया तो विश्व युद्ध क्यों छिड़ा, ये पोलैंड की क्या इंपॉर्टेंस है, आगे आने वाले आगे आने वाले सेशन में जरूर डिस्कस करेंगे इसे, ठीक है। लेकिन अभी आपको तब तक के लिए एक सॉलिड सेंस क्रिएट करनी है। आगे बढ़ते हैं, देखिएगा। Now thus it could be argued that real problem with league was that, real problem देखते हैं लीग की क्या है।
When fascist states like, fascist राज्य जैसे कि जापान, इटली और germany, फासिस्ट राज्य हैं ये, ठीक है, violated its decisions, the league members especially France and Britain but either unwilling or unable to support it। ठीक है, अब देखिए जापान, इटली और germany ने जब अग्रेशन किया तो ब्रिटेन और फ्रांस मुंह ताकते रहे, कुछ नहीं किया उन्होंने, किया तो कोई बड़ा खास स्टेप नहीं लिया। ठीक है, क्यों नहीं लिया? या तो वो अनविलिंग थे, या तो अनएबल थे, या तो दोनों ही थे। देखिए अनविलिंग भी थे और अनएबल भी थे। कैसे थे? ब्रिटेन तो अनविलिंग इसलिए था क्योंकि मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि ब्रिटेन के अपने इकोनॉमिक इंटरेस्ट हैं। फ्रांस अनेबल था क्योंकि germany से फ्रांस डायरेक्टली नहीं लड़ सकता था, और फ्रांस को ब्रिटेन और यू एस ने कोई ऐसी गारंटी नहीं दी थी कि हम तुम्हारी मदद करने आएंगे ही आएंगे, इसलिए फ्रांस ओपनली germany को चैलेंज करने से कतरा रहा था, है ना। सो अनविलिंग और अनेबल आप दोनों चीजें मेंशन करेंगे। मैंने ये सारी चीजें पहले आपको समझा दी हैं, कंक्लूड करिए आप, ठीक है, कि कैसे अनविलिंग और कैसे अनेबल, ब्रिटेन और फ्रांस दोनों के लिए, ब्रिटेन और फ्रांस दोनों के लिए आप देखेंगे अनविलिंग और अनेबल। नेक्स्ट देखिएगा, in addition the league was based on principle of collective security. Collective security के प्रिंसिपल पर बेस्ड थी लीग, और कलेक्टिव सिक्योरिटी को तो हमने फेल होते हुए भली भांति अभी देखा है। That meant it was only as strong as the support of its leading members to stand up to aggressors, support which became scarce during the turbulent nineteen thirties. देखिएगा नाइनटीन थर्टीज़ के दौरान इनफैक्ट ग्लोबल डिप्रेशन के बाद तो लीग इररेलेवेंट हो गई, क्योंकि फिर अग्रेशन किया, फिर इटली ने भी, germany ने भी, जापान ने अग्रेशन किया, लाइन से किया। पहले जापान से अग्रेशन शुरू होता है, ठीक है, थर्टी वन में जापान से अग्रेशन शुरू होता है, फिर थर्टी फाइव में इटली करता है, फिर थर्टी सिक्स से शुरू कर देता है कौन, germany, ठीक है। और उससे पहले भी germany कॉन्फ्रेंस से बाहर निकलता है, अपने आप को मिलिटराइज करता है, इटली भी अपने आप को मिलिटराइज कर रहा है, उधर जापान तो कब से अपनी मिलिट्री शक्ति को बढ़ा ही रहा है, ब्रिटेन और फ्रांस कुछ नहीं कर पा रहे, ठीक है। तो कलेक्टिव सिक्योरिटी तभी काम करेगी जब ब्रिटेन और फ्रांस सपोर्ट करेंगे। अब ब्रिटेन और फ्रांस सपोर्ट कर ही करने की स्थिति में है ही नहीं, या तो वो अनविलिंग है, करना नहीं चाहते, या तो वो अनेबल है, या तो वो दोनों ही हैं। ये आपको कंक्लूड करना है, मैंने समझा दी है चीज़ें, ठीक है। Now next चीज देखिएगा, however some scholars argue that league should not be dismissed as a complete failure. अब कुछ स्कॉलर कहते हैं कि लीग जो है वो कंप्लीट फेलियर नहीं था, फेलियर था लेकिन कंप्लीट फेलियर नहीं था, कहीं कहीं लीग ने बढ़िया काम किए हैं, हमें उसे भी एक्नॉलेज करना जरूरी है। Rather it would be seen as initiative Initiative which failed in some of its aims but had its fair share of success. देखिए, लीग को आप इस तरह इंटरप्रेट कर सकते हैं कि लीग एक ऐसा इनिशिएटिव था जो कि जिसमें कमियां थी, जिसके ड्रॉबैक्स थे, लेकिन जो उसका कोर पर्पस था ना वो वो नहीं कर पाए, उसमें तो फेल हुआ है ऑब्वियसली, लेकिन उस डायरेक्शन में जो ग्लोबल पीस है उस डायरेक्शन में काम करना शुरू किया या एक प्रेसिडेंस सेट करी। कामयाब नहीं हुआ लेकिन प्रेसिडेंस सेट करी। आइए देखते हैं कैसे। So the arguments arguments presented in the support of League कौन कौन सी है देखते हैं। Now it was a bold step, obviously bold step था toward the international cooperation and laid down the pioneering framework for the present global system of international diplomacy. देखिए, जो प्रेजेंट यूनाइटेड नेशंस हैं या जो जितने भी अंतर्राष्ट्रीय ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि ट्रेड को, ग्लोबल पीस को, ग्लोबल ऑर्डर को, ठीक है, ग्लोबल पीस को, ग्लोबल ऑर्डर को कंट्रोल करने का काम कर रहे हैं, ग्लोबल इकोनॉमी को कंट्रोल करने का काम कर रहे हैं, जो कि सक्सेसफुली युद्ध नहीं होने दे रहे हैं, है ना, अभी तक फॉर अभी तक जो है वो सक्सेसफुली युद्ध, बड़ा युद्ध नहीं होने दे रहे हैं। तो ये जो प्रेजेंट डे की आप मान सकते हैं समहाउ सक्सेसफुल इंटरनेशनल डिप्लोमेसी जो है, इसकी नींव लीग ऑफ नेशंस नहीं रखी है ना। Organisational setup and working structure of United Nation बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑर्गेनाइजेशनल सेटअप की ऑर्गेनाइजेशन किस तरह का होगा और वो काम कैसे करेगा। Working structure of United Nations is heavily influenced by League of Nations, League of Nation से ही लिया गया है। उसके अलावा assembly, for example assembly, council और सेक्रेटरीट। असेंबली कैसी है, काउंसिल कैसी होगी और सेक्रेटरीट कैसी होगी यूनाइटेड नेशंस की, ये डायरेक्टली लीग ऑफ नेशंस से उठाई गई है। ये एग्जाम्पल बनता है। U N International Court of Justice की बात करें तो U N International Court of Justice is another name for the permanent court of League of Nations. So League of Nation की जो परमानेंट कोर्ट थी ना, वही कैरी फॉरवर्ड कर दी गई है यूनाइटेड नेशंस की इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के रूप में। सो that means जो प्रेजेंट डे का यूनाइटेड नेशंस है, और अगर वो ग्लोबल पीस एस्टेब्लिश करने में कामयाब है या ग्लोबल इकोनॉमिक या ट्रेड या पॉलिटिकल या सोशल ऑर्डर को मैनेज करने में मैनेज करने में कितना सक्सेसफुल है, वो वो सोचने, वो बहस करने का विषय है, ठीक है। लेकिन मैनेज करने में अगर ये सक्सेसफुल रहा है तो जड़ें कहाँ से हैं? तो जड़ें लीग ऑफ नेशन से ही है। खास तौर पे ऑर्गेनाइजेशनल सेटअप और वर्किंग स्ट्रक्चर, जैसे कि असेंबली, काउंसिल और सेक्रेटरीट तो यू एन से ही, यू एन का लीग ऑफ नेशन से ही निकलता है। और खासकर U N International Court of Justice कहाँ से निकल रही है आपकी? लीग ऑफ नेशन से ही निकल रही है, ठीक है, जिसको परमानेंट कोर्ट कहा जाता था, ठीक है। The international labour organisation की बात करें, I L O की, तो I L O तो लीग ऑफ नेशंस के समय से ही थी, जो यू एन में भी आज भी काम कर रही है, यू एन के तहत या उससे अलग, लेकिन काम कर रही है, ठीक है। आगे देखते हैं।
A very crucial contribution albeit direct one, ठीक है, डायरेक्ट कंट्रीब्यूशन किसका, लीग ऑफ नेशन का, of the league was the world community was that the world community learned from experiment and made a more robust, powerful and suitable successor organization, United Nations. अब देखिए ये ग्लोरीफाई करके कहने वाली बात है, लेकिन चलो मान सकते हैं कहीं ना कहीं ये पॉइंट वैलिड होता है कि लीग ऑफ नेशंस की डिफीट या लीग ऑफ नेशंस के फेलियर की वजह से जितने भी ग्लोबल इंटेलेक्चुअल्स हैं या जो बड़ी शक्तियां हैं उनको ये बात समझ आई कि नहीं, हमें कोई एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन चाहिए जो कि पीस एस्टेब्लिश करने में, ग्लोबल ऑर्डर एस्टेब्लिश करने में सक्षम रहे, जो कि यू एन के रूप में एस्टेब्लिश हुआ भी है, right. For instance, unlike the league unlike the league the U N has the power of sending peace keeping forces. Peace keeping forces are basically the security forces of U N जो एनफोर्स कर सकती है यू एन के यू एन के फैसलों को, right, to conflict areas to implement its decision. Enforce कहना स्ट्रॉन्ग वर्ड रहेगा, इंप्लीमेंट इट्स डिसीजन आप सेफली कह सकते हैं, ठीक है। Therefore, we can say that establishment of the League of Nations indeed enabled international collaboration and coordination. ठीक है, आप ये नहीं कहेंगे कि इंटरनेशनल कोलैबोरेशन और कोऑर्डिनेशन नहीं बढ़ा है। शुरू में जब तक लीग ऑफ नेशंस स्ट्रांग था तब तक जो विक्टोरियस शक्तियां थी वर्ल्ड वॉर वन की, उनको भला भली भांति फायदा हुआ है और जो अग्रेसर्स है उनको फायदा हुआ, उनको रोका नहीं गया। लेकिन यू एन के एस्टेब्लिश होने के बाद अन्य जो राष्ट्र है उनको भी ग्लोबल मंच पर रिप्रेजेंटेशन मिला, उनकी बातें भी सुनी गई और उनके मसलों को भी हल करने का काम किया गया है। तो ग्लोबल लेवल पर सभी राष्ट्रों का रिप्रेजेंटेशन या ज़्यादातर राष्ट्रों का रिप्रेजेंटेशन मिले, ये काम यू एन में हो सका और इसकी शुरुआत जो है वो लीग ऑफ नेशंस ने करके दी, ये आप कह सकते हैं, ठीक है। So establishment of the League of Nation indeed enabled international collaboration and coordination on an unprecedented scale and on a whole was a step forward in international diplomacy, but at the same time it did fail in its main aim of preventing another world war. Last में आप ये बात बोल सकते हैं कि भले ही ग्लोबल ऑर्डर बाद में क्रिएट हुआ हो, लेकिन वर्ल्ड वॉर टू को रोकना मेन काम था किसका, लीग ऑफ नेशंस का, जिसमें ये कतई फेल हुआ। और वो फेलियर क्यों हुआ उसके एग्जाम्पल्स हमने देखे, राइट। सो I guess यहाँ पर आज हमारा सेशन ये खत्म हो जाता है। सो I hope आपको ये पूरा समझ आया होगा, जिसमें हमने शुरुआत से देखते हैं क्या क्या पढ़ा हमने आज। तो सबसे पहले हमने देखा इंट्रोडक्शन के बाद मंचूरिया में जापान का इन्वेजन, उसके बाद हमने देखा डिसआर्मामेंट कॉन्फ्रेंस, उसके बाद इटली ने अटैक किया अबिसिनिया, germany ने germany का एग्रेशन देखा और वीकनेस देखी लीग की, और अंत में हमने फाइनली इवेलुएट किया लीग को। ठीक है, तो आज का टॉपिक I hope आपको पूरा समझ आया होगा। अगर आपने पिछले टॉपिक्स अभी तक नहीं देखे हैं so make sure you watch all those previous sessions. Study I Q के चैनल पर जाइए, आपको प्रीवियस सेशंस वहां पर मिल जाएंगे और ये सारे सेशंस आप थॉरली फॉलो करना शुरू कीजिए। ठीक है, आज के सेशन को मैं यहाँ खत्म करता हूँ, मिलेंगे आपसे अगले सेशन में। मेरा नाम है विशाल चौहान, अपना ध्यान रखिएगा तब तक के लिए। Have a nice day, take care.